नमस्कार दोस्तों, मैंने कल के दिन hindustan copper के ऊपर में एक वीडियो बनाया था और दोस्तों मैंने आपको तभी कहा था कि इस शेयर में हमें एक बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, आज ही के दिन में इस शेयर ने अपना हाई प्राइस बनाया है यहाँ पर 124 के नज़दीक में। और मैंने कहा था कि दोस्तों जब तक ये शेयर 125 के ऊपर नहीं जाता तब तक आप इस शेयर में एंट्री मत लेना। और यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर ने इस जोन में हाई प्राइस बनाया और फिर इस शेयर ने रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं किया, इसलिए यहाँ पर इस शेयर ने अपना सपोर्ट तोड़ दिया 118 का लेवल और उसके बाद ही इस शेयर में हमें इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं वापस से करूँगा hindustan copper share का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि क्या यहाँ से और गिरावट आ सकती है, इस शेयर में तेज़ी कब आएगी और इस शेयर में मैं कब एंट्री लूँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों अभी जो इस शेयर में सपोर्ट है वो है सीधा अभी 98 रुपीज़ का लेवल, मतलब ये वाला लेवल। बीच में यहाँ पर कोई सपोर्ट नहीं है दोस्तों। आज भी आप देख सकते हो यहाँ पर कोई इम्पोर्टेंट सपोर्ट नहीं था, इसलिए हमें एक साथ में इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। अगर बात आती है दोस्तों रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो बहुत सारे रेजिस्टेंस है। जो सबसे पहला रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है वन हंड्रेड एटीन रुपीज़ का लेवल। ये लेवल इस शेयर के लिए पहले एक सपोर्ट था, पर अब ये लेवल रेजिस्टेंस बन गया है। दूसरा रेजिस्टेंस है वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल और दोस्तों जो तीसरा रेजिस्टेंस है वो है वन फिफ्टी सेवन रुपीज़ का लेवल। आइए अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को लगा चुका हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो एम ए सी डी इंडिकेटर में हमें लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट होते हुए दिखाई दिए हैं और आर एस आई में भी हमें लगातार डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। दोनों टेक्निकल इंडिकेटर आज के दिन और भी ज़्यादा बेरिश हो गए हैं। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर इस शेयर में हमें बहुत ज़्यादा वीकनेस देखने को मिली है। अगर बात आती है ख़रीदारी करने की, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने कल भी बोला था कि ये शेयर अभी एक डाउन ट्रेंड में चला गया है, तो इस शेयर में मैं तभी एंट्री लूँगा जब ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा। तो दोस्तों अगर ये शेयर 118 के ऊपर जाता है तो मैं इस शेयर में ख़रीदारी करूँगा, उसके पहले मैं नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पर डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो यहाँ से और गिरावट भी आ सकती है। पर दोस्तों अभी इतनी ज़्यादा गिरावट आ गई है तो थोड़ी तेज़ी आ सकती है, इसलिए अगर ये शेयर 118 के ऊपर जाता है तो मैं ख़रीदारी कर लूँगा। मेरा सबसे पहला टारगेट रहेगा वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का, दूसरा टारगेट रहेगा वन फिफ्टी सेवन रुपीज़ का। अगर ये शेयर 157 के ऊपर जाता है तो उसके बाद हमें बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है और ये शेयर हमें उसके बाद 200 तक के टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। पर दोस्तों यहाँ पर गिरावट की भी बहुत ज़्यादा संभावना है क्योंकि डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो यहाँ पर दोस्तों 98 का सपोर्ट है, अगर ये शेयर 98 का सपोर्ट भी तोड़ देता है तो और ज़्यादा गिरावट आ सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपको एंट्री लेनी है तो बहुत ही कॉशन से लो, बहुत ही सावधानी से एंट्री लो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है, क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।